तो आज हमारे पास है Vivo T three X and Moto G sixty four. तो इन दोनों फोन्स का एक कंपैरिजन कर लेते हैं, बताएंगे आपको इन दोनों फोन में से आपको कौन सा फोन लेना चाहिए। तो सबसे पहले दोनों फोन्स की डिजाइन की बात कर लेते हैं। दोनों ही फोन्स दिखने में काफी अच्छे लगते हैं। अगर मैं वीवो की बात करूं तो टी थ्री एक्स का डिजाइन काफी यूनिक सा है, एक थ्री डी डिजाइन है। साथ में आप बैक में देखोगे ना तो काफी अलग अलग शेड्स देखने के लिए मिल जाएगी आपको। एक गोल सा कैमरा दिया है इन्होंने। बाकी अगर मैं मोटो की बात करूँ तो उसका डिजाइन वही एक सिंपल सा डिजाइन है, आपको बैक से थोड़ा सा कर्व देखने के लिए मिल जाती है इसका जो बैक पैनल है उसमें, तो काफ़ी एक अच्छा हैंड फील हो जाता है उस चक्कर से। अगर मैं टी थ्री एक्स के हैंड फील की बात करूँ तो इसका हैंड फील भी काफ़ी अच्छा है, पर अगर एक चूज़ करना हो तो मोटो का जो हैंड फील है थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है। मतलब एक कॉम्पैक्ट सा फ़ोन है तो एक काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा मोटो जी सिक्सटी फोर के साथ भी। तो बाकी मोटो की बात करूँ तो उसमें आपको eight point eight nine M M की थिकनेस देखने के लिए मिल जाती है। वेट पे आ जाता हूँ तो आपका वीवो का वेट आता है वन नाइन्टी नाइन ग्राम, जबकि आपका मोटो का वेट आता है वन नाइन्टी टू ग्राम। तो आपको थोड़ा बहुत डिफरेंस देखने के लिए मिल जाएगा वेट में। बाकी दोनों ही फोन में से अगर मैं ज़्यादा टाइम ना लगाऊं, एक डिज़ाइन चूज़ करना हो तो दोनों ही अच्छे लग रहे हैं, पर पर्सनली मुझे वीवो का ये डिज़ाइन थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। थ्री डी डिज़ाइन है और थोड़ा सा जो इसमें शेड्स हैं वो भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है, तो डिज़ाइन के लिए मुझे थोड़ा बेटर लगा वीवो का। बाकी बिल्ड क्वालिटी दोनों में सेम है, दोनों प्लास्टिक बैक है, प्लास्टिक फ्रेम है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। वीवो का ये डिज़ाइन है ये I P sixty four rating के साथ आता है, जो कि इस प्राइसिंग के हिसाब से काफ़ी अच्छी रेटिंग है। जबकि मोटो में आपको जो ये डिज़ाइन है इसका I P fifty two rating के साथ है। तो अगर रेटिंग के हिसाब से सिक्सटी फोर आपको वीवो टी थ्री एक्स में देखने के लिए मिल जाता है। सिम कार्ड ट्रे की बात करूँ तो वीवो में आपको देखने के लिए मिलती है एक हाइब्रिड सिम कार्ड ट्रे। अगर मैं बात करूँ मोटो की तो मोटो में भी सेम आपको एक हाइब्रिड सिम कार्ड ट्रे देखने के लिए मिल जाती है। तो दोनों में हाइब्रिड सिम कार्ड ट्रे आती है। बाकी पोर्ट्स एंड बटन की बात करूँ तो दोनों में ही आपको सेम सब कुछ मिल जाता है। दोनों में नीचे की तरफ आपको three point five M jack भी मिल जाता है, साथ में type C charging port, speaker grill. जो डिफरेंस है आपको नॉइस कैंसिलिंग माइक्रोफोन देखने के लिए मिल जाता है मोटो में अप साइड पे, जो कि आपको वीवो में नहीं मिलता है। बाकी दोनों में ही साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है और जो पावर बटन है वही साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर का भी वर्क करता है। तो दोनों का अगर मैं यूज़ की बात करूँ तो दोनों में काफ़ी प्रॉपरली अनलॉक हो जाता है और दोनों काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। तो जो एक्सपीरियंस है मेरा दोनों ही फ़ोन के साथ काफ़ी अच्छा रहा। तो फिंगरप्रिंट सेंसर दोनों का काफ़ी ज़्यादा प्रॉपरली वर्क करता है। दोनों ही फोन्स की डिस्प्ले की बात कर लेते हैं तो वीवो में मिलती है आपको six point seven two inches की एक I P S L C D F H D plus display, जबकि आपको मोटो में मिलती है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की एक I P S L C D F H D plus display. बाकी दोनों में आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का एक अल्ट्रा हाई रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिल जाता है। साथ में आपका वीवो की वन थाउजेंड निट्स की पीक ब्राइटनेस है, जबकि मोटो की फाइव सिक्सटी निट्स की पीक ब्राइटनेस है। वीवो में आपको ड्रैगन टेल का प्रोटेक्शन देखने के लिए मिल जाता है, जबकि आपका मोटो में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन आ जाता है। बाकी दोनों ही फोन्स की अगर मैं स्क्रीन टू बॉडी रेशियो की बात करूं तो आपको साइड के बेजल दोनों के काफ़ी सिमिलर मिलेंगे। नीचे की चिन दोनों की थोड़ी बड़ी आ जाती है, बाकी साइड के बेजल ऊपर के बेजल काफ़ी सिमिलर हैं। दोनों ही फोन्स को मैंने वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे रखा है मैक्सिमम सेटिंग में, तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज में दोनों काफ़ी स्मूथली वर्क करते हैं। दोनों का जो एक्सपीरियंस है काफ़ी अच्छा है, जो टचेस हैं स्वाइप्स हैं काफ़ी स्मूथली वर्क कर रहे थे। पर जो आपको थोड़ा बहुत डिफरेंस मिल जाता है कि कुछ एप्लीकेशन में आपका वन ट्वेंटी हर्ट्ज से नाइन्टी सिक्सटी चला जाता है वीवो, जबकि मैक्सिमम एप्लीकेशन में मोटो ने वन ट्वेंटी हर्ट्ज काफ़ी प्रॉपरली चलाया। पर वीवो में एक एडवांटेज मिल जाती है कि जिन एप्लीकेशन पे आपका वन ट्वेंटी हर्ट्ज नहीं चल रहा है, आप जहाँ पर इनका रिफ्रेश रेट की सेटिंग है वहीं जाके किसी भी एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर सकते हो जिसमें आप वन ट्वेंटी हर्ट्ज चलाना चाहते हो। तो वो सेटिंग आपको वीवो में मिलती है जिसमें आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज चलाना है, वो आप उसे ऑन इनेबल कर सकते हो। आपको लगता है कुछ एप्लीकेशन में वन ट्वेंटी हर्ट्ज नहीं चाहिए तो आप उसे डिसेबल भी कर सकते हो। बाकी आउटडोर की बात करूँ तो दोनों ही डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा ब्राइटर है, फाइव सिक्सटी निट्स है मोटो की पीक ब्राइटनेस, तभी भी उसके हिसाब से भी ठीक ठाक आउटडोर में विजिबल हो जाती है। पर एक चूज करनी हो तो ज़्यादा ब्राइटर वन थाउजेंड निट्स के साथ आपका वीवो टी थ्री एक्स है, जो डिस्प्ले ज़्यादा ब्राइटर है आउटडोर में भी और इंडोर में भी तो वो फील होती है। तो आउटडोर और इंडोर के साथ जो ज़्यादा ब्राइटर का एक्सपीरियंस आपका अच्छा रहेगा वो आपका वीवो के साथ रहेगा। बाकी दोनों ही फ़ोन्स की और बात करूँ तो दोनों ही फ़ोन्स में आपको वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है, तो आप एच डी कंटेंट नेटफ्लिक्स या अमेजॉन प्राइम दोनों में इजीली वॉच कर सकते हो। बाकी अगर मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस की बात करूँ तो दोनों ही फ़ोन्स में अगर आप व्यूइंग एंगल्स की बात करो, कलर्स की बात करो तो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर आते हैं। जो एक्सपीरियंस था काफ़ी एक अच्छा एक्सपीरियंस आपको दोनों ही फ़ोन्स में मिलता है, दोनों फुल एच डी प्लस display है। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है सिर्फ एक डिस्प्ले साइज का डिफरेंस आ जाता है, बाकी कलर्स या अगर मैं और चीज़ों की बात करूँ, व्यूइंग एंगल्स की बात करूँ तो वो दोनों के काफ़ी ज़्यादा सिमिलर आ जाते हैं। बाकी यूट्यूब पे अगर आपको वीडियोस देखनी है तो आपको दोनों ही फोन्स में फोर के का सपोर्ट मिल जाएगा, पर जो डिफरेंस आ जाता है कि आपको अगर फोर के एच डी आर में वीडियोस वॉच करनी है यूट्यूब पे तो मोटो में वो ऑप्शन आपको मिल जाता है। पर वो भी मुझे देखने के लिए मिला कि कभी कभी फोर के एच डी आर पे हम वीडियो प्ले करते हैं वो खुद टेन एटी पी पे शिफ्ट हो जाती है और उसमें एच डी आर का ऑप्शन भी नहीं होता। तो वो चीज़ थोड़ी ने अगर अपडेट के बाद सॉल्व हो सकती है तो वो मोटो कर सकता है। बाकी फिलहाल शो कर जाता है आपका फोर के एच डी आर मोटो में। और वीवो टी थ्री एक्स की बात करूं तो इसमें आपको टेन एटी पी पे कभी कभी एच डी आर देखने के लिए मिल जाता है कुछ वीडियोस पे, बाकी फोर के पे एच डी आर का सपोर्ट आपका नहीं है वीवो टी थ्री एक्स पे। बाकी दोनों ही डिस्प्ले में से एक डिस्प्ले चूज करनी हो तो मैं वीवो की तरफ इसलिए जाऊंगा कि मुझे थोड़ी ज़्यादा ब्राइटर जो डिस्प्ले है ना उसका एक्सपीरियंस थोड़ा ज़्यादा बेटर रहा मेरा वीवो टी थ्री एक्स के साथ। अगर आउटडोर की बात करूँ तो उसमें भी काफ़ी आपको दिक्कत नहीं मिलती वीवो टी थ्री एक्स में, जो कि मोटो में मुझे थोड़ा बहुत लगा कि अगर ज़्यादा डायरेक्ट सनलाइट में है तो थोड़ी बहुत दिक्कत आपको फेस करनी पड़ सकती है, जो कि टी थ्री एक्स में ऐसा कोई इशू नहीं है। दोनों ही फोन्स की परफॉर्मेंस की भी बात कर लेते हैं तो वीवो में आपको तीन वेरिएंट्स देखने के लिए मिलते हैं, four one twenty eight, six one twenty eight, eight one twenty eight, जबकि मोटो में दो ही वेरिएंट आते हैं, eight one twenty eight and twelve two fifty six G B. बाकी दोनों ही फोन्स में आपको L P D D R four X RAM मिलती है, दोनों में U F S two point two आता है तो उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। अब बात कर लेते हैं दोनों फोन्स के प्रोसेसर की, तो आपको वीवो टी थ्री एक्स में देखने को मिलता है Qualcomm Snapdragon six gen one, जो कि एक लेटेस्ट चिपसेट है और फोर एन एम फैब्रिकेशन पे वर्क करता है। ये चिपसेट मुझे काफ़ी एक अच्छा प्रोसेसर लगता है इस प्राइसिंग के हिसाब से, तो बोलूँगा कि काफ़ी एक अच्छा चिपसेट है जो इस प्राइसिंग में कोई कंपनी दे रही है। बाकी मोटो जी सिक्सटी फोर की बात करूँ तो उसमें आपको देखने को मिलता है MediaTek Dimensity seven zero two five, जो कि अगेन एक लेटेस्ट चिपसेट है और ये सिक्स एन एम फैब्रिकेशन पे वर्क करता है। तो ये फोर एन एम पे, ये सिक्स एन एम पे है, तो थोड़ा जो पावर एफिशिएंट है वो आपको वीवो टी थ्री एक्स देखने के लिए मिल जाता है। बाकी दोनों का हमने अंतुतु स्कोर रन करा तो जो आपका Vivo T three X का जो अंतुतु स्कोर आता है वो five lakh fifty eight thousand के आसपास आता है, जबकि आपका मोटो का जो स्कोर निकल के आता है वो फाइव लाख के आसपास निकल के आ जाता है। तो जो डिफरेंस है वो इतना भी ज़्यादा नहीं है। वैसे हम पे इसका सिक्स जी बी वेरिएंट है आपका वीवो का, और जो हम पे मोटो है ये ट्वेल्व जी बी वेरिएंट है। तो अगर ये रैम का तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, पर अगर हम डे टू डे यूज़ की बात करूँ तो जो इसका सिक्स जी बी वेरिएंट है ना, इसने काफ़ी ज़्यादा टक्कर दी है इसके ट्वेल्व जी बी वेरिएंट को भी, क्योंकि जो ऐप ओपनिंग की बात करूँ तो दोनों ही फ़ोन्स में काफ़ी एक सिमिलर टाइम पे ऐप ओपन हो जाते हैं। जो जितनी भी एप्लीकेशन मैंने ओपन करी या जितना भी मैंने यूज़ करा, दोनों के साथ काफ़ी ज़्यादा सिमिलर सा एक्सपीरियंस था। मल्टीटास्किंग की बात करूँ या जितना भी मैंने यूज़ करा, मेरा जो एक्सपीरियंस था दोनों फ़ोन्स के साथ काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, तो उसमें मुझे कोई दिक्कत ऐसी देखने के लिए नहीं मिली। बाकी उसके बाद हमने दोनों फ़ोन्स का थ्रॉटलिंग टेस्ट भी किया, तो थ्रॉटलिंग टेस्ट में जो जो रिजल्ट आया वो काफ़ी इंटरेस्टिंग था, क्योंकि आपको देखो कि कोई थ्रॉटलिंग जैसा इशू आपको Vivo T three X में देखने के लिए नहीं मिलता है। वहीं मोटो ने काफ़ी एक काम खराब किया है, जो परफॉर्मेंस है काफ़ी अप डाउन हुई है, जो थ्रॉटलिंग इशू जो आपको देखने के लिए मिल जाता है मोटो जी सिक्सटी फोर में, जबकि वीवो ने काफ़ी अच्छा काम किया है इस चीज़ को लेके। जो परफॉर्मेंस है आपको एकदम बराबर मिलने वाली है इस फ़ोन में। तो मेरे हिसाब से गिफ्ट का भी आप डिफरेंस देख सकते हो, जो मोटो के एवरेज गिफ्ट निकलते हैं वो one lakh sixty four thousand के आसपास निकलते हैं, जबकि आपका रियलमी के two lakh fifty two thousand के आसपास निकलते हैं। और जो वेरिएंट मैंने आपको बताई थी ये सिक्स जी बी वेरिएंट है, ट्वेल्व जी बी वेरिएंट है, तब भी आपको इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने के लिए मिल जाता है। काइन मास्टर की बात करूँ, अगर वीडियो एडिटिंग करनी है आपको तो आप फोर के तक वीडियोस को एक्सपोर्ट कर सकते हो Vivo T three X में, जबकि मोटो में आपको क्यू एच डी तक ऑप्शन मिलता है, मतलब फोर्टीन फोर्टी पी तक ही ऑप्शन मिलता है। फोर के का आपको एक्सपोर्ट करने का कोई ऑप्शन मोटो में नहीं मिलता है। बाकी दोनों ही फोन में हमने गेमिंग करी, तो गेमिंग का experience Vivo T three X के साथ बताऊं तो स्मूथ प्लस अल्ट्रा तक जाता है, ये फोर्टी एफ पी एस की गेमिंग इसमें कर सकते हो। जायरो की बात करूं तो काफ़ी प्रॉपरली वर्क करता है, ना मुझे इतनी ज़्यादा फ्रेम ड्रॉप देखने के लिए मिले, और मेरा जो एक्सपीरियंस था Vivo T three X के साथ काफ़ी अच्छा था। और इस प्राइसिंग के हिसाब से बोलूँ तो मतलब मैंने अभी तक कोई फ़ोन ऐसा यूज़ नहीं किया जिसके साथ मेरा इतना अच्छा एक्सपीरियंस रहा बी जी एम आई पे। तो बाकी अगर ये स्मूथ प्लस एक्सट्रीम तक जा पाता, मतलब sixty F P S support करता तो और ज़्यादा अच्छा होता। शायद अपडेट के बाद इसकी सेटिंग्स आपको खुली भी दिखे, मतलब कि सिक्सटी एफ पी एस तक सपोर्ट कर दे, पर फिलहाल फोर्टी एफ पी एस ही सपोर्ट करता है। उसमें भी जो गेमिंग एक्सपीरियंस था मेरा काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। बाकी मोटो की बात करूं तो ये भी सेम स्मूथ प्लस अल्ट्रा तक आपका जा सकता है, सिर्फ फोर्टी एफ पी एस की इसमें भी गेमिंग कर सकते हो आप, इसमें भी सिक्सटी एफ पी एस का कोई ऑप्शन नहीं है। तो दोनों ही फोन में फोर्टी एफ पी एस की गेमिंग कर सकते हो। जो मोटो एक्सपीरियंस था वो काफ़ी डिसेंट सा था, जायरो उसमें भी ठीक ठाक वर्क करता है और इसमें भी इतने ज़्यादा मुझे फ्रेम ड्रॉप तो देखने के लिए नहीं मिले, पर जितना भी मैंने यूज़ करा मुझे लगता है कि थोड़ी बैटरी जल्दी ड्रेन हो जाती है गेमिंग के टाइम पे मोटो की, अगर वीवो से कंपेयर करूँ तो। बाकी अगर मैं हीटिंग इशू की बात करूँ तो थोड़ा ज़्यादा आपको बैक साइड से जहाँ कैमरे का तरफ है वहाँ से थोड़ा ज़्यादा गर्म हो जाता है आपका मोटो अगर मैं कंपेयर करूँ वीवो से तो।
वीवो भी होता है पर इतना भी कुछ ज़्यादा टेम्परेचर नहीं जाता, जितना एवरेज नॉर्मल रहना चाहिए उतना ही रहता है, पर मोटो थोड़ा ज़्यादा चला जाता है। तो ये थोड़ी सी मुझे दिक्कत देखने के लिए मिली। तो परफॉर्मेंस के लिए जो मुझे एक फ़ोन बेटर लगा वो लगा वीवो टी थ्री एक्स, जो कि एक बेटर परफॉर्मेंस आपको दे देगा। दोनों ही फोन्स की नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी की बात करूं तो दोनों में आपको डुअल मोड फाइव जी का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है। वीवो की बात करूं तो आपको एट फाइव जी बैंड देखने के लिए मिलता है वीवो टी थ्री एक्स में, जबकि मोटो में आपको सिक्सटीन फाइव जी बैंड देखने के लिए मिल जाते हैं। बाकी दोनों में हमने एयरटेल जियो यूज़ करा फाइव जी, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में काफ़ी प्रॉपरली फाइव जी आप यूज़ कर सकते हो, बैंड्स वाला कोई इशू नहीं है दोनों ही फोन्स में। बाकी आपको वीवो टी थ्री एक्स में ब्लूटूथ फाइव पॉइंट वन देखने के लिए मिलता है, जबकि मोटो जी सिक्सटी फोर में आपको ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री देखने के लिए मिल जाता है। और साथ में ही दोनों ही फोन्स में आपको वाईफाई फाइव मिल जाता है और दोनों में ही एन एफ सी का सपोर्ट नहीं है, तो एन एफ सी आपको दोनों में ही देखने के लिए नहीं मिलता। बाकी आपको एफ एम रेडियो अगर चाहिए तो आपको मोटो में मिलता है, एफ एम रेडियो आपका वीवो में नहीं आता है। दोनों ही फोन्स की कैमरे की बात कर लेते हैं तो दोनों ही फोन्स में आपको कैमरा टू ए पी आई का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है, तो मैनुअली आप दोनों ही फोन्स में अपने कैमरे को एक्सेस कर सकते हो। साथ में दोनों फोन के कैमरा सेटअप की बात करूँ तो वीवो में आपको फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा मिलता है, टू एम पी का डेप्थ मिलता है और आप videos ten eighty P thirty F P S तक ही रिकॉर्ड कर सकते हो। जो उसका सिक्स जी बी वेरिएंट है, फोर जी बी वेरिएंट है, पर जो एट जी बी वेरिएंट आता है इसका eight one twenty eight Vivo T three X का, उसमें आपको फोर के का सपोर्ट मिल जाएगा आपका रियर वीडियोस में। बाकी जो हमारे पास सिक्स जी बी वेरिएंट है इसमें आप सिर्फ ten eighty P thirty F P S तक रिकॉर्डिंग कर सकते हो। अगर मैं बात करूँ मोटो की तो फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा है, एट एम पी का अल्ट्रा वाइड एंड मैक्रो दोनों ही एट एम पी में ही है, मतलब इसके single camera eight M P का, जो कि आपका अल्ट्रा वाइड और मैक्रो दोनों का वर्क करता है। बाकी जो फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा है ये विद ओ I S है और वीडियोस आप इसमें ten eighty P sixty F P S तक रिकॉर्ड कर सकते हो रियर कैमरे से। बाकी दोनों फोन की अगर मैं फ्रंट कैमरे की बात करूं तो वीवो टी थ्री एक्स में आपको एट एम पी का सेल्फी कैमरा मिलता है, जबकि आपको मोटो में सिक्सटीन एम पी का सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिलता है और दोनों में आप फ्रंट से ten eighty P thirty F P S तक वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो। बाकी आप दोनों फोन्स के कुछ कैमरा सैंपल्स और वीडियोस भी देखते हैं।
दोनों ही फोटोज में आपको कलर कॉन्ट्रास्ट का डिफरेंस देखने के लिए मिल जाएगा। वीवो की बात करूं तो काफी क्लोज टू नेचुरल कलर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जबकि मोटो जी सिक्सटी फोर में थोड़े कलर ज़्यादा बूस्ट हो जाते हैं, पर फोटो काफ़ी आई प्लीजिंग ज़रूर लगती है दिखने में, तो आपको देखते ही पसंद आने वाली है मोटो जी सिक्सटी फोर की फोटोज़। बाकी अगर पोर्ट्रेट शॉट्स की बात करूँ, दोनों का एज डिटेक्शन तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, उसमें मुझे कोई दिक्कत फील नहीं हुई। पर अगेन जो आपको कलर्स का डिफरेंस मिल जाता है पोर्ट्रेट में, वो थोड़ी बेटर आपका जो एक्सपीरियंस लगता है वो मोटो के साथ लगता है कि फ़ोटो काफ़ी अच्छी लगती है दिखने में। बाकी डिटेल्स तो दोनों में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, उसमें कोई दिक्कत मुझे फील नहीं हुई। और नाइट मोड में दोनों ही फ़ोन्स काफ़ी अच्छी फ़ोटोज़ क्लिक कर पाते हैं। थोड़ी ब्राइटर फोटो की बात करूँ तो वो मुझे वीवो टी थ्री एक्स की देखने के लिए मिली, जबकि मोटो में डिटेल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छी है नाइट में भी। और आप देख सकते हो कि आपको नॉइज़ भी काफ़ी कम देखने के लिए मिलेगी वीवो के कंपैरिजन में।
तो एक एडवांटेज मिल जाती है ये आपका मोटो जी सिक्सटी फोर के साथ कि नाइट में थोड़ी बेटर फोटोज क्लिक कर लेता है। फ्रंट की बात करूं तो आपको ज़्यादा बेटर स्किन टोन तो वीवो में देखने को मिलती है, नो डाउट। मोटो में ऐसा लगता है एक रेड सा हो जाता है फिर, जो दिखने में इतना अच्छा नहीं लगता है, पर डिटेल्स की बात करूं तो वो आपके मोटो में ज़्यादा बेटर देखने के लिए मिलती है। पोर्ट्रेट शॉट्स में मोटो थोड़ी बेटर फोटोज क्लिक कर पाता है, जबकि आपका वीवो में एड डिटेक्शन काफ़ी प्रॉपरली नहीं हो पाता, जो कि मोटो में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और ब्लर भी काफ़ी नेचुरल लगता है। बाकी वीडियोज़ की बात करूँ फ्रंट की तो दोनों में आप देख सकते हो कि एक्सपोजर अच्छे से मैनेज हो पाता है, पर फ्रंट वीडियोस भी मुझे मोटो की थोड़ी ज़्यादा बेटर लगी वीवो के कंपैरिजन में। वीवो में थोड़ी डिटेल्स की कमी लगती है, तो उसमें थोड़ा वीवो को काम करना चाहिए था। जो एट एम पी का सेल्फी कैमरा है उसमें काफ़ी डिटेल्स कम लगी मुझे। बाकी रियर में दोनों में आप देख सकते हो कि स्टेबल वीडियो आपको मोटो जी सिक्सटी फोर में देखने को मिल जाती है। ओ I S का सपोर्ट है, पर जिस हिसाब से वीवो की बात करूँ ना, इसमें आपका स्टेबल के लिए कोई मोड नहीं दिया है, तभी भी काफ़ी स्टेबल वीडियो शूट की है उस हिसाब से वीवो ने।
अब दोनों ही फोन्स की ऑडियो सुन लेते हैं, किसकी ऑडियो ज़्यादा बेटर है। सबसे पहले वीवो टी थ्री एक्स की ऑडियो सुन लेते हैं।
This is something I cannot forget. You're a needle in my
अब मोटो जी सिक्सटी फोर की ऑडियो सुन लेते हैं।
a million problems inside of my head. This is something I cannot forget. You're a needle in my.
तो दोनों ही फोन में आपको डबल स्टीरियो स्पीकर मिल जाएंगे। दोनों की ऑडियो काफ़ी ज़्यादा लाउड है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। उन्नीस बीस का आपको डिफरेंस देखने के लिए मिल जाएगा। अगर मैं मोटो की बात करूं तो बेस थोड़ा ज़्यादा बेटर लगा मुझे वीवो टी थ्री एक्स के कंपैरिजन में। बाकी दोनों की लाउडनेस काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है और दोनों की ऑडियो में आपको इतना भी कुछ खास डिफरेंस फील नहीं होगा। तो मेरे हिसाब से ऑडियो के लिए आप दोनों ही फोन में से कोई सा भी फोन ले सकते हो। दोनों ही फोन्स की बैटरी की बात कर लेते हैं तो दोनों ही फोन्स में आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी मिलती है। छः हज़ार एम एच की बैटरी इन दोनों ही फोन्स में आती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। और जो चार्जिंग स्पीड है उसका डिफरेंस देखने के लिए मिल जाएगा आपको। वीवो में चौवालीस वॉट की फ्लैश चार्जिंग मिलती है, जबकि आपको मोटो में तैंतीस वॉट की फास्ट चार्जिंग मिलती है। तो चौवालीस what versus तैंतीस वॉट, तो एडवांटेज मिल जाती है कि बैटरी तो सेम है और चार्जिंग स्पीड आपकी वीवो की ज़्यादा है, तो इसलिए वीवो मेरे हिसाब से एक बेटर डील हो जाएगा। साथ में अगर यूजर्स की बात करूँ तो ज़्यादा जो बेटर बैटरी बैकअप आपको देखने के लिए मिलेगा वो वीवो टी थ्री एक्स में देखने को मिलेगा। सेम टाइम पे चार्ज कर मैंने दोनों काफ़ी यूज़ करा, तो उस हिसाब से बोलूँ तो चार्जिंग जो आपकी यूज़ होती है, जो ड्रेन टेस्ट बोलूँ एक तरीके से, तो उसमें आपका वीवो एक एडवांटेज देता है कि बैटरी थोड़ी ज़्यादा चल जाएगी आपकी मोटो के कंपैरिजन में। चाहे आप मल्टीटास्किंग ज़्यादा करो, गेमिंग भी करो, तो ऑल ओवर मेरे हिसाब से आपको एक कंप्लीट पैकेज बैटरी के लिए वीवो टी थ्री एक्स रहने वाला है। तो अब दोनों ही फोन्स की ओ एस की बात कर लेते हैं। तो वीवो में आपको फनटच ओ एस फोर्टीन मिलता है, जो कि एंड्रॉइड फोर्टीन पे बेस्ड है, जबकि आपको मोटो में माई you x मिलता है, जो कि आपका सेम एंड्रॉइड फोर्टीन पे बेस्ड है।
बाकी आपको वीवो में टू ओ एस अपग्रेड मिलने वाली है फ्यूचर में, मतलब फोर्टीन पे है तो फिफ्टीन सिक्सटीन तक जा सकता है। और मोटो की बात करूँ तो उसमें आपको सिर्फ वन ओ एस अपग्रेड मिलेगी, मतलब ये आपका फोर्टीन पे है तो फिफ्टीन तक ही जाएगा। बाकी दोनों में आपको थ्री ईयर के सिक्योरिटी अपडेट्स भी देखने के लिए मिल जाएंगे। तो मेरे हिसाब से ओ एस में अगर आपको एक क्लीन ओ एस एक्सपीरियंस चाहिए तो आपका मोटो जी सिक्सटी फोर के साथ रहने वाला है, जबकि वीवो में भर भर के ब्लॉटवेयर है जिन्हें आप इंस्टॉल भी कर सकते हो। और वीवो में आपको एक गर्मा गर्म ऐप्स, गर्मा गर्म गेम्स भी देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि इनके हॉट गेम्स हॉट ऐप है जिन्हें आप डिसेबल कर सकते हो ईजिली। इसके ऊपर क्लिक करना, सेटिंग का ऑप्शन आएगा उसमें जाना, वैसे ही आप जाओगे वैसे ही आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाएंगे, create hot game hot app वाला होम स्क्रीन पे, इसे आप डिसेबल कर सकते हो, तो ये आपका होम स्क्रीन से हट जाएगा। बाकी काफ़ी ज़्यादा नोटिफिकेशन आते हैं इनके जो we app store है, जिसके भी आप नोटिफिकेशन बंद कर सकते हो। तो ये चीज़ आपको करके थोड़ा सा ये लगेगा कि काफ़ी कम हो जाएंगे जो भी नोटिफिकेशंस हैं, तो वो चीज़ आप कर सकते हो। बाकी दोनों में कस्टमाइज़ करने के लिए ऑप्शन अच्छे मिल जाते हैं। अगर मैं वीवो की बात करूं तो डायनामिक फैक्ट का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आप अपना जो चार्जिंग एनिमेशन है या फेस अनलॉक एनिमेशन है उसे भी कस्टमाइज़ कर सकते हो। साथ में आप जो आपके आइकन्स हैं उसे भी कस्टमाइज़ कर सकते हो। बाकी मोटो की बात करूं तो उसमें मोटो का ऑप्शन है, जिसमें मोटो सिक्योर का ऑप्शन है, जिसमें आप अपनी फाइल रख सकते हो, कोई भी डाटा सिक्योर कर सकते हो, कोई भी वीडियो या फोटोज हो तो वो आप रख सकते हो उसमें। साथ में आपको पर्सनलाइज का ऑप्शन मिलता है, जिसमें अपने फॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हो। जेस्चर्स मिलते हैं तो आप फ्लैश लाइट ऑन कर सकते हो, जैसे ऐसे थोड़ा सा अपने फ़ोन को शेक करके। तो ये चीज़ें आपको मोटो में भी देखने को मिल जाती है। तो ओवरऑल जो मेरा कंप्लीट एक्सपीरियंस ज़्यादा बेटर लगता है, तो क्लीन ओ एस मुझे ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं मोटो की तरफ जाता हूँ, क्योंकि इसमें कोई प्री इंस्टॉल ऐप नहीं है और सारे गूगल के ऐप्स हैं। तो ये चीज़ मुझे ज़्यादा बेटर लगती है, इसलिए मेरा क्लीन एक्सपीरियंस वाला अच्छा लगता है मुझे, तो मैं मोटो की तरफ जाता हूँ। बाकी आपको अगर कस्टमाइज़ करने के लिए ज़्यादा अच्छे फीचर्स चाहिए, ज़्यादा ऑप्शन चाहिए, तो आप वीवो की तरफ जा सकते हो, क्योंकि इसमें कस्टमाइज़ करने के लिए आपको ज़्यादा ऑप्शन मिल जाएंगे मोटो के कंपैरिजन में। तो फाइनली आपको दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन परचेज करना चाहिए, तो मेरे हिसाब से अगर बात करूँ ना तो आपको जो प्राइसिंग का डिफरेंस देखने को मिलता है, जो सिक्स जी बी वेरिएंट आता है इसका, वो आपका फोर्टीन ट्रिपल नाइन में पंद्रह हज़ार रुपये तक आता है, और वहीं आपका इसका एट वन ट्वेंटी एट भी सेम आपको पंद्रह हज़ार तक मिल जाएगा। और कार्ड लगाओगे ना आप दोनों ही फोन्स में तो चौदह हज़ार रुपये फोर्टीन थाउजेंड तक आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो इसका एट इसका सिक्स बोलूँ, ऊपर की बात करूँ तो एट वन ट्वेंटी एट भी आता है इसका, और इसका आपका ट्वेल्व टू फिफ्टी सिक्स भी आता है। तो four G B four one twenty eight तो टी थ्री एक्स का लेने से अच्छा आप सिक्स या एट लो तो एक बेटर परफॉर्मेंस मिल जाएगी आपको। तो जितना भी मैंने यूज़ करे दोनों ही फोन्स, मेरे हिसाब से यार एक कंप्लीट पैकेज मुझे वीवो टी थ्री एक्स लगता है। परफॉर्मेंस सबसे पहले बोलूँगा काफ़ी अच्छी है इस फ़ोन की प्राइसिंग के हिसाब से। कैमरा भी आपको अगर क्लोज टू नेचुरल फोटोज़ पसंद है तो आपको ये पसंद आने वाला है। अगर आपको थोड़े जो कलर बूस्ट हो जाते हैं, जो सोशल मीडिया टाइप फोटोज़ होती है जिन्हें आप डायरेक्टली पोस्ट करते हो, काफ़ी कलर बूस्ट होते हैं जिनमें, वो आपको मोटो जी सिक्सटी फोर में मिलने वाली है फोटोज़ वैसी। बाकी कैमरे के लिए वीडियोज़ आपको थोड़ी better Moto G sixty four में रिकॉर्ड हो जाती है, तो वो चीज़ें आपको मोटो में अच्छी मिलेगी। बाकी अगर आप कंप्लीट पैकेज बोलो मेरे हिसाब से, चाहे वो डिस्प्ले हो या चार्जिंग हो, वो सब आपको बेटर देखने के लिए मिलता है Vivo T three X में। और आपको ये वीडियो पसंद आई हो ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना। और आपको आगे किसका कंपैरिजन देखना है किन किन फोन्स का, वो आप हमें कमेंट्स में बता सकते हो, तो हम नेक्स्ट वीडियो उस फोन की भी लेके आ सकते हैं।